एक चीनी संत थे, वह बहुत वृद्ध हो चुके थे। जब उन्होंने देखा कि उनका अंतिम समय निकट आ गया तो उन्होंने अपने सभी शिष्यों को अपने निकट बुलाया। जब सभी शिष्य आ गए तो उन्होंने अपना मुंह खोला और अपने शिष्यों से एक प्रश्न किया, देखो तो भाई, क्या मेरे मुंह के अंदर दांत हैं? तो शिष्यों ने मुंह के अंदर झांकते हुए कहा, वह तो कई वर्षों से समाप्त हो चुके हैं। उन्होंने कहा, देखो जरा, जीभ विद्यमान है? सभी शिष्यों ने एक स्वर में कहा, जी हाँ, जीभ तो आपके मुख में अभी भी विद्यमान है। तब उन संत ने उनसे एक प्रश्न किया। संत ने कहा कि यदि मेरी जीभ विद्यमान है तो मेरे दांत क्यों नहीं हैं? क्या तुम बता सकते हो कि जो जीभ मेरे साथ जन्म के समय आई थी वह मेरे मृत्यु तक मेरे साथ है, और जो मेरे दांत मेरे जन्म के काफी बाद आए थे वह मेरे मृत्यु से काफी पहले ही क्यों टूट गए? सभी शिष्यों के मध्य सन्नाटा छा गया। उनमें से इस बात का किसी के पास कोई उत्तर नहीं था। तब उनमें से एक शिष्य ने उस संत से यह कहा, हे गुरुदेव, हमारे पास इसका कोई जवाब नहीं है, क्या आप हमें इसका जवाब बतलाने की कृपा करेंगे? तब उस संत ने कहा कि हाँ, इसका मुख्य कारण है कि जो जीभ होती है वह बहुत ही कोमल होती है, इसीलिए वह जन्म से अब तक टिकी रही, और जो दांत होते हैं वह बहुत कठोर होते हैं, इसीलिए वह जन्म के कई समय बाद आए और मृत्यु से कई समय पहले ही चले गए। इसीलिए मेरे बच्चों, यदि तुम्हें लंबा जीना है तो विनम्रता बनाए रखना अति आवश्यक है। यदि कठोर बनोगे तो बहुत कम जियोगे और विनम्र बनोगे तो बहुत अधिक जियोगे।